स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Railway recruitment cell western railway RRC WR की तरफ से ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए मई मंथ में 2022 में 3612 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप आई थी, जिसमें अलग अलग डिवीजन से वैकेंसी निकाली गई थी और कुछ डिवीजन से यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है, कुछ डिवीजन में ज्वाइनिंग की मेरिट लिस्ट आ रही, कुछ के अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की मेरिट लिस्ट आ रही। तो आपने किस डिवीजन से अप्लाई किया था आपको भी ज़रूर चेक करना चाहिए। उसी क्रम में यहाँ से एक ज्वाइनिंग की मेरिट लिस्ट और एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की मेरिट लिस्ट जारी की गई है, जिसके बारे में आज यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देखने वाले हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा एंड साथ में प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये लिस्ट हम आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर देंगे, तो आप हमारे साथ टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। Tech Study ITI नाम से टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं। इस पर भी सारी अपडेट और इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये राजकोट की तरफ से जारी की गई लिस्ट है, जो कि 1 फरवरी 2023 को जो है यहाँ पे जारी की गई है। एंड इसमें अगर आप देखेंगे तो ये किसके लिए जारी की गई है, ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए है, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कहाँ पे मंडल कार्यालय, जो मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय राजकोट है, वहाँ पे आपको रिपोर्ट करना है, ठीक है। और जो डेट दी गई है उस डेट पे आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा। ये वैकेंसी कब की है, 26 मई 2022, जैसा हमने कहा था उस टाइम की है। एंड राजकोट डिवीजन का यहाँ पे मेरिट लिस्ट जारी किया गया। इसमें ट्रेड वाइज आप देख सकते हैं, सबसे पहले ट्रेड वाइज आप लिस्ट यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको आपका नाम, रजिस्ट्रेशन आईडी, कास्ट और डेट ऑफ बर्थ आपको देखने को मिल जाएगी फादर्स नेम के साथ साथ। टोटल अगर लिस्ट आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिस्ट में कई सारे ट्रेड के अलग अलग आप देख सकते हैं, जैसे मैकेनिक आरएसी में टोटल 7 कैंडिडेट हैं, यहाँ पे 10 कैंडिडेट्स हैं, ठीक। नीचे इसके बाद आपको इंस्ट्रक्शन देखने को मिल जाएगा, आपको क्या क्या ले जाना है। टेंथ की मार्कशीट ले जानी, टेंथ की सर्टिफिकेट्स ले जाना है, आईटीआई की मार्कशीट और सर्टिफिकेट ले जाने हैं, एनसीवीटी एससीवीटी द्वारा जारी किया गया, ठीक है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ले जाना है, आधार कार्ड या पैन कार्ड ले जाना है, ठीक है। एनेक्सर बी के अनुसार आपको एससी एसटी कैटेगरी का सर्टिफिकेट बनवा लेना है अगर आप हैं उस कैटेगरी से तो। ओबीसी सर्टिफिकेट का एक फॉर्मेट है, इसके साथ साथ ईडब्ल्यूएस का, फिर यहाँ पे मेडिकल फिटनेस का, ये सभी फॉर्मेट्स भी इसी नोटिफिकेशन में उसको आपको बनवा लेना है। एंड नीचे आप देखेंगे सर्टिफिकेट जो है, अगर यहाँ पे आपका इंग्लिश या हिंदी के अलावा किसी लैंग्वेज में, अदर देन क्या है इंग्लिश या हिंदी, तो उसे आपको क्या करना है, एक अटेस्टेड कॉपी लगानी है, उसका ट्रांसलेशन करवा के हिंदी या इंग्लिश में। जैसे अगर आपका सर्टिफिकेट गुजराती में हो, मराठी में हो, उड़िया में हो, तो उसे आपको ट्रांसलेट करवा के ले जाना पड़ेगा। एंड कब कब जाना है देख लीजिए यहाँ पे। फिटर ट्रेड के candidates, welder, electrician, electronic mechanic, mechanic RAC, यहाँ पे 15, 16 और 17 तीन दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेंगे। कोई डेट डिसाइडेड नहीं कब आपको जाना है, कब किसको जाना है। इस डेट में आप यहाँ पहुँच के अपना डीवी 10 से 5 के बीच में करवा सकते हैं।
कहाँ जाना है? मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय राजकोट, कोठी कंपाउंड राजकोट में आपको जाना होगा। नीचे ये सभी फॉर्मेट्स हैं, अगर आपने नहीं बनवाए तो इन्हें आपको बनवा के ले जाना है। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी दिया, इसे आपको ज़रूर ले जाना है, अदरवाइज आप वहाँ पे डीवी में रिजेक्ट किए जा सकते हैं। अगली ये वडोदरा डिवीजन से है, यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका था। ये अभी यहाँ पे ज्वाइनिंग मेरिट लिस्ट है, ये भी आप देखेंगे 3 फरवरी 2023 की डेट की है। इसमें देखेंगे क्या कहा गया, इसमें आपका एक वर्ष प्रशिक्षण के लिए क्या पाया गया, आपको उपयुक्त पाया गया है। तो ऐसे छात्रों को अब क्या करना है, स्टाइपेंड भी मिलेगा, आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। यहाँ देखेंगे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, कितना कितना आपको क्या मिलेगा स्टाइपेंड एंड आपको कब तक जाना है देख लीजिए। तो आपको जो है अप्रेंटिसशिप वेबसाइट पे पंजीकरण कर लेना है अपना, और इस पत्र प्राप्त होने के बाद ये पत्र आपको मेल के थ्रू, इन सब के थ्रू भेजा गया होगा, ठीक है। आप लोग अपना मेल चेक कीजिएगा। 21 फरवरी 2023 को आवश्यक रूप से कार्यालय में उपस्थित हो जाना है। आप पूर्ण रूप से तैयारी करके आएँ। 21 फरवरी 2023 से आपका प्रशिक्षण प्रारंभ हो जाएगा, तो आपको रहने खाने इन सब का अरेंजमेंट जो है करके जाना है, क्योंकि वहाँ पे आपकी ट्रेनिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे घर नहीं आने दिया जाएगा, आप वहाँ डायरेक्ट जाके क्या करेंगे, ज्वाइनिंग करेंगे। नीचे आप देखेंगे लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ देख लिखा है सुटेबल लिस्ट है ये, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात की आपको 21 फरवरी 2023 को रिपोर्ट करना है। ये लिस्ट भी हम टेलीग्राम में शेयर कर देंगे, आप इसमें देखेंगे category wise and trade wise जो कैंडिडेट्स हैं। इलेक्ट्रीशियन की लिस्ट ये देखने को मिल रही है कंप्लीट, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इलेक्ट्रीशियन की पूरी लिस्ट है, इक्यासी कैंडिडेट्स जो हैं यहाँ पे हैं। तो 21 फरवरी 2023 तक आप लोग जाके यहाँ पे ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। एंड एक चीज़ यहाँ पे और है कि इस बात का आपको ध्यान रखना है कि नियत प्रशिक्षण पूरा होने से पहले प्रशिक्षण से छूटने की अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। अगर, ठीक है, ऐसा करने पर आपको अवयस्क होने पर आपके संरक्षक रेल प्रशासन से प्राप्त छात्रवृत्ति या छात्रवृत्ति का साढ़े बारह प्रतिशत प्रशिक्षण मूल्य जो है उन्हें पे करना पड़ेगा, ठीक है। यानी अगर आपको स्टाइपेंड मान लीजिए पाँच महीने आप करते हैं और आपको पैंतीस हज़ार स्टाइपेंड मिला है या तीस जो भी, तो उसका साढ़े बारह परसेंट आपको एज ए पेनाल्टी देनी होगी आपको यहाँ पे। इसलिए एक बार सोच लीजिएगा कि अगर आप यहाँ ज्वाइन करना चाहते हैं तभी जाइएगा, नहीं तो टर्मिनेट करने के केस में आपके ऊपर यहाँ पे पेनाल्टी लगाई जा सकती है। ऐसा हो सकता है इसलिए किया गया हो कि इस जोन में कई लोग ज्वाइन करके बीच में छोड़ दे रहे हों, उसकी वजह से इन्हें फिर परेशानी होती, इसलिए इस तरह से यहाँ पर थोड़ा सा नियम जो है टाइट किया गया है। तो आप लोग जिनका भी यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है आप इसमें जाके ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ से अप्रेंटिसशिप करने के बाद आप सभी को पता है क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। रेलवे की ग्रुप सी पोस्ट में आपको बीस परसेंट का कोटा मिल जाता है। जो आपका सी बी टी एग्जामिनेशन होता है, ठीक है, ग्रुप डी का यानी लेवल वन जिसको ग्रुप सी अब कहते हैं, उसमें वन थर्ड का आपको वेटेज मिल जाएगा जो अप्रेंटिसशिप में मार्क्स होंगे आपके उसके साथ में आपको जो पीईटी होता है उसमें आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है। तो ये तीन बड़े बेनिफिट्स आपको रेलवे अप्रेंटिसशिप करने के मिलते हैं। बाकी स्टाइपेंड तो अभी थोड़ा कम ही है, आपको एक साल थोड़ा मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, मेहनत भी करनी पड़ेगी आपको अच्छी, लेकिन हाँ अगर एक साल आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो आपके पास एनएसी सर्टिफिकेट होगा एंड एक बहुत बड़ा वेटेज होगा अगर रेलवे ग्रुप लेवल वन की पोस्ट आती है उस केस में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ वहाँ उपस्थित हो जाइएगा, जिससे आपको ज्वाइनिंग में कोई परेशानी ना आए। 21 फरवरी 2023 आपको टिकट्स वगैरह देख लेने होंगे एंड कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका सिलेक्शन इसमें हुआ है या नहीं हुआ है। साथ ही साथ रेलवे के और भी फॉर्म भरे जा रहे हैं, अगर आपका इन सब में सिलेक्शन नहीं हुआ है, आपके कोई साथियों भरना चाहें तो उन्हें आप ज़रूर बताइएगा। एस के फॉर्म भरे जा रहे हैं, एन के फॉर्म भरे जा रहे हैं, आर सी एफ कपूरथला के भी फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो जिसमें अभी आप एलिजिबल हों उसमें फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा। Thank you very much, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोग बने रहेगा चैनल पर।